क्वेश्चन नंबर 5, ये देखेंगे करंट से रिलेटेड है। एक सर्किट दिया गया है और इस सर्किट में कई सारे रेजिस्टेंस है ना, तो ये 1 ओम का जो रेजिस्टेंस है वहाँ से करंट फ्लो कर रहा है I1। हमें बताना है कि इस I1 की वैल्यू कितनी होगी, है ना। The current I1 in ampere flowing through 1 ohm resistor in the following circuit. ये चार ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो पहला काम तो ये करेंगे कि इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालते हैं। देखेंगे ये 1 ओम है, ये 1 ओम है, इनका इक्विवेलेंट आएगा 0.5, है ना, इनका इक्विवेलेंट आ जाएगा 0.5। दोनों पैरेलल में है तो पैरेलल में हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं R1 into R2 by R1 plus R2, है ना। तो 1 into 1 by 1 plus 1 ये हो जाएगा 0.5। अच्छा, ये जो है इनके सीरीज में है, ये है 2 ओम का, है ना, नीचे एक 2 ओम का रेजिस्टेंस है और यहाँ पर बैटरी है 1 वोल्ट का, ठीक। तो देख सकते हैं कि अगर यहाँ से I1 current जा रहा है तो यहाँ से भी I1 current ही जाना चाहिए, क्योंकि दोनों रेजिस्टेंस इक्वल है और दोनों पैरेलल में है, है ना। तो दोनों में इक्वल करंट जाना चाहिए, बिल्कुल सिमेट्रिक रूट है। इसलिए अगर यहाँ से I1 जा रहा है, यहाँ से I1 जा रहा है, तो यहाँ से 2 I1 जाना चाहिए, है ना, ऊपर वाले रूट से। तो यहाँ से ये कहा जा सकता है कि यहाँ से 2 I1 current जाएगा, है ना। तो अगर हम बात करें इस ऊपर वाले की, ऊपर वाला जो रूट है, टोटल रेजिस्टेंस आएगा, दोनों सीरीज में है तो टोटल आएगा 2 प्लस 0.5 2.5। तो करंट वहाँ से जो जाएगा 2 I1 total current, वो आता है potential difference by resistance. Potential difference 1 volt का यहाँ भी है, यहाँ भी है, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस हो गया 1 वोल्ट डिवाइडेड बाई यहाँ से यहाँ तक का रेजिस्टेंस हो गया 2.5, तो ये आ जाएगा 0.4 एम्पियर। तो I1 का वैल्यू आएगा 0.4 डिवाइडेड बाई 2 यानी 0.2 एम्पियर, ठीक। तो देखेंगे यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है।